देखिए, इस देश के लिए दुर्भाग्य है कि जिस तरीके का ये मैटर है, जिस देश में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान चलाया जाता है, जहां बहनों को माताओं को पूजा जाता है, ऐसे देश में इतनी घिनौनी हरकत करने वाले व्यक्ति को इतने बड़े पद पर न सिर्फ बैठाया गया बल्कि उसको बचाया गया। जब हमारी बहनें उसको प्रोटेस्ट करने लगी तो किसी भी तरीके से शाम दाम दंड भेद करके प्रोटेस्ट को ख़त्म करने का षड्यंत्र किया गया। पाँच महीने तक हमारी बहनों ने बड़ी मुश्किल से इस इस प्रोटेस्ट को कंटिन्यू किया। आज उन्होंने ये डिसाइड किया है कि कोर्ट पे छोड़ रहे हैं। मैं एक तरीके से सहमत हूँ और उम्मीद करता हूँ कि कोर्ट में आ, जो सच्चाई है वो ही बाहर निकल कर आएगा। एक चीज़ समझना पड़ेगा, इस देश में किसी भी प्रकार के प्रोटेस्ट को, प्रेस के फ्रीडम को, ऑपोजिशन पार्टीज़ को कोई आ, कोई स्पेस या कोई फ्रीडम नहीं दिया जा रहा है, मर्डर किया जा रहा है डेमोक्रेसी का। तो मैं बस यही उम्मीद करता हूं कि प्रोटेस्ट कॉल ऑफ किया है, लेकिन सारी जो एजेंसीज हैं, केंद्र सरकार की एजेंसीज जो है, मुझे मैं ये मांग करना चाहता हूं कि जो जांच हो वो निष्पक्ष रूप से हो, क्योंकि कोर्ट पे तो भरोसा करते हैं, लेकिन कोर्ट क्या है, जांच एजेंसियों के जांच पर आधारित होकर ही निर्णय देती है। जांच एजेंसियां सरकार के पास है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले समय में इस पे सही नतीजा आएगा और let us hope for the best. देखिए, अजय माकन क्या कहते हैं पे उस पर मैं कुछ रिएक्ट नहीं करना चाहूँगा कि आज की डेट पे अजय माकन जी इर्रेलेवेंट है देश की राजनीति से, दिल्ली की राजनीति से और Congress पार्टी से भी। लेकिन जो एक एक मुद्दा है उस पर मैं ये कह सकता हूं कि कोई भी कोएलिशन प्रिंसिपल के आधार पर ही निर्भर कर सकती है, मुद्दों के आधार पर ही वो सस्टेन कर सकती है। सिर्फ इसलिए कि किसी पार्टी को हराना है ऐसे सोच के अगर इकट्ठे होंगे तो उस पर दुविधा होगी और उसके सस्टेनेबिलिटी पे प्रश्न चिन्ह लग सकते हैं। मुद्दे क्या होंगे, एजेंडा क्या होगा, यही तो मेन मुद्दा है। तो Aam Admi Party ने जो ये काला अध्यादेश भारतीय जनता पार्टी की सरकार लेकर आई है, उसके खिलाफ उसको एक प्रमुख मुद्दा के रूप में रखती है। अब अगर Congress पार्टी को यह समझना पड़ेगा कि हर चीज राजनीति के लिए नहीं होती है। एक तरफ तो वो कहते हैं कि हम प्रमुख विपक्षी दल हैं, एक तरफ वो कहते हैं कि हम बीजेपी को आ, प, उनके पद से हटाएंगे वहां पर, दूसरी तरफ इनके जो स्टैंड है, जो भी स्टैंड ये लेते हैं वो बहुत पेटी politics से प्रभावित है। मेरा ये मानना है कि प्रिंसिपल और सिद्धांतों के आधार पर इस तरीके की बातचीत होनी चाहिए। Aam Admi Party ने एक मुद्दा सामने रखा, चूंकि हम दिल्ली से आते हैं, हमें दिल्ली ने ये मुख्यमंत्री बनाया, केजरीवाल जी को सरकार बनाई है, हमारी प्राथमिकता दिल्ली की जनता के हितों की रक्षा करना भी है। तो हम अपने एजेंडे को वहां पर हमने रखा। हमारे एजेंडे को रखने के बाद अगर एजेंडा पे डिस्कस नहीं होगा तो उसमें फिर पॉइंट नहीं बचता है किसी भी तरीके से।
ये तो एक बात। दूसरी बात जो उन्होंने कहा कि राजस्थान में यहाँ पर ये बोला, राजस्थान में अगर आप स्कूल नहीं बनाओगे, आप नौकरी नहीं दोगे, आठ आठ घंटे के कट लग रहे हैं राजस्थान में, तो प्रश्न तो उठाएँगे। प्रजातंत्र में हम प्रश्न उठाएँगे और अगर आपको इससे तकलीफ है तो उसका इलाज हमारे पास नहीं है। पर दोनों चीजों को Congress पार्टी को अलग करना पड़ेगा। एक तो है लार्जर इंटरेस्ट कंट्री के लिए, जिसमें कि एक ऐसे ऑर्डिनेंस की बात कर रहे हैं जो कि ठीक नहीं है दिल्ली के लिए, और दूसरी तरफ राजनीति और चुनाव की बात है। तो Congress पार्टी को अब बड़ा बनना पड़ेगा अगर प्रमुख विपक्षी दल बनना चाहते हैं तो, और मायोपिक होकर वो लीड नहीं कर सकते सारी सारी पार्टियों को। हम देश में हर उस जगह पर जाएँगे जहाँ जनता हमें बुलाएगी। हम एक पॉलिटिकल पार्टी है, हम चुनाव लड़ रहे हैं, हम चुनाव अकेले लड़ रहे हैं। जनता को आपके माध्यम से मैं ये स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि ये जो समर्थन हम मांग रहे हैं, हम राजनीति के लिए समर्थन नहीं मांग रहे हैं, हम अकेले चुनाव लड़ रहे हैं, अकेले चुनाव लड़ रहे हैं, अपने दम पर जा रहे हैं, सारी जगहों पर लड़ेंगे। हम जो इनसे समर्थन मांग रहे हैं, इस बिल पर, इस काले अध्यादेश पर मांग रहे हैं जो कि प्रजातंत्र के लिए ठीक नहीं है। तो मैं यही कहने की कोशिश कर रहा हूं, अगर आप बड़े पॉलिटिकल पार्टी हो तो आपको दोनों चीजों को अलग करने करना भी सीखना पड़ेगा। मणिपुर में महीनों हो गए वायलेंस चल रहा है। दो वहां पर जिस तरीके से आप देखेंगे सौ डेढ़ सौ से ज़्यादा लोगों ने अपनी जान दे दी है, पाँच हज़ार से ज़्यादा लूटमारी के केसेस हुए हैं और अरेस्ट आप देखोगे तो सौ डेढ़ सौ से ज़्यादा लोगों को इन्होंने अरेस्ट नहीं किया है। दोनों जगह भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, मणिपुर में भी और केंद्र में भी। ये बार बार कहते हैं कि डबल इंजन सरकार है, डबल इंजन, इनकी दोनों इंजन फेल हो गई है और इनके इंजन में पेट्रोल भी खत्म हो गया है। आप देखोगे कि ऐसी परिस्थितियां बहुत कम आई हैं और इस इत, इत, इतना नाकारापन किसी एक राज्य सरकार की तरफ से बहुत ही कम देखने को मिलता है। मेरा ये मानना है कि मणिपुर में जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है उसको तुरंत बर्खास्त करनी चाहिए, बर्खास्त करके राष्ट्रपति शासन वहां लगा देनी चाहिए। जान बचाना प्राथमिकता होना चाहिए, राजनीति बाद में भी किया जा सकता है। लोग मर रहे हैं वहां पे, प्रधानमंत्री जी ने आज तक कोई बयान नहीं दिया है। सीरियसनेस पे भी बड़ा क्वेश्चन है। एक तो होता है कि परिस्थितियां आउट ऑफ कंट्रोल होना, एक होता है आप उसको सीरियस ही नहीं ले रहे हो। तो मेरा ये मानना है कि तुरंत मुख्यमंत्री को, मणिपुर के मुख्यमंत्री जी को और सरकार को बर्खास्त करनी चाहिए।
जी एक जो की थी।
जैसे आप इस पूरे स्टेटमेंट को सुनेंगे तो ये बिल्कुल सही लगता है। वो ये कह रहे हैं कि प्रिंसिपल जो मुद्दे हैं, एजेंडा के ऊपर आधारित होकर ही आप किसे, किसी कोएलिशन को बना सकते हो और उसको सस्टेन करा सकते हो। थोड़ी देर पहले मैं आपको यही बता रहा था कि Congress पार्टी को यह समझना पड़ेगा कि इश्यूज, मीटिंग किस लिए बुलाते हो? मीटिंग सिर्फ चाय और बिस्कुट के लिए आप थोड़ी बुलाते हो। आप मीटिंग होती है, मीटिंग के एजेंडा होते हैं, उस एजेंडा पे डिस्कशन होता है। तो जब तक प्रिंसिपल्ड आपके अंडरस्टैंडिंग नहीं होंगे, एजेंडाज क्लियर नहीं होंगे, कोई भी कोएलिशन वर्कआउट नहीं करेगा। तो आप देखेंगे तो मोटा मोटी he is right in his observation.
जी एक ही नहीं।
देखिए, एक तरफ तो मुझे बहुत ज़्यादा मेरे पास अभी डेटा नहीं है इस पे कि कर्नाटक में क्या स्थिति है अन्न देने की योजना का, लेकिन अगर आप मोटा मोटी देखोगे तो केंद्र सरकार हर एक जगह पर जहां राज्य सरकार काम करना चाहेगी वो काम करने पे अड़ंगा डालेगी। ये राष्ट्रीयता, भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीयता की भावना से विहीन है, इनमें कोई राष्ट्रीयता की भावना नहीं है, देश इनके लिए सर्वोपरि नहीं है। Congress पार्टी को तो अब समझना चाहिए ना, आज जो ऑर्डिनेंस दिल्ली के लिए लेके आए हैं, इस तरीके के किसी भी तरीके से ऑर्डिनेंस या कोई भी कुछ भी ये किसी भी राज्य में कर सकते हैं। ये इस भुलावे में ना रहें कि सिर्फ ये दिल्ली में कर सकते हैं, दूसरे राज्य में भी कर सकते हैं। इनकी जितनी योजनाएं आएंगी उनको चलने नहीं देंगे। इतना कुछ देखने समझने के बाद भी Congress पार्टी को अगर दोनों मुद्दे को, राजनीतिक और देश हित की बात को अगर ये अलग-अलग रखने में समझ नहीं आ रही है, तो मुझे लगता है Congress पार्टी के लिए फिर डिफिकल्ट होते जाएगा सारे ऑपोजिशन को यूनाइट करना और एक सेंटर स्टेज लेना।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.